हमारे पास जो पांचवें फोल्डर में सात संस्कार हैं, इन्हें सक्रिय करना और उभरना आसान होगा। आज जब आप घर वापस जा रहे हों तो एक छोटा सा होमवर्क करें। अपने परिवार के सदस्यों को देखें, उनके बारे में सोचें और बस जांचें। वे मेरी पत्नी, पति, बच्चे या माता पिता नहीं हैं। वह तो बस एक भूमिका है। वे एक ऐसी आत्मा हैं जो लंबी यात्रा पर हैं और बहुत सारे संस्कार लेकर आए हैं, बहुत सारे कर्म। तो आप आज से ही शिफ्ट हो जाएं। सवाल करते हुए कहा, वे ऐसा व्यवहार क्यों करते हैं? कहने को मैं उन्हें समझता हूं, मैं उनकी यात्रा को समझता हूं, मैं उन्हें स्वीकार करता हूं और मैं उन्हें आशीर्वाद देता हूं। उन्हें आशीर्वाद दो। उन सात संस्कारों में से एक गुण चुनें और उन्हें यह भेजें। ऐसे ही संकल्प करो, आप शक्तिशाली आत्मा हैं, आप एक प्यारी आत्मा हैं। जब हम ध्यान और दैनिक आध्यात्मिक अध्ययन शुरू करते हैं, पहली चीज जो तेजी से बदलती है वह है हमारे रिश्ते, क्योंकि रिश्ते यहां नहीं हैं, रिश्ते यही हैं। जब एक व्यक्ति अपने विचार बदलता है तो रिश्ते बदल जाते हैं। दो में से एक। किसी रिश्ते पर काम करने के लिए आपको दो लोगों की जरूरत नहीं है। यह गलत है। रिश्तों को ठीक करने के लिए दो लोगों को कुछ चीजें बदलने की जरूरत है। नहीं, दो में से एक व्यक्ति को बस अपने विचार बदलने की जरूरत है और रिश्ते बदल जाएंगे। और आज से हम एक मंत्र वापस लेंगे। अगर कोई आपसे गलत बात कर रहा है या गलत व्यवहार कर रहा है, अगर वे गलत प्रतिक्रिया दे रहे हैं, बस अंदर से एक ही विचार कहते रहें, जैसे यह व्यक्ति बहुत अच्छा है। बस वह कंपन भेजें। आप उन्हें बस बसते हुए देखेंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात, आप कोई प्रतिक्रिया नहीं देंगे, कोई भी व्यर्थ संकल्प नहीं चलाएंगे। खुद को दूसरे लोगों की कमजोरियों से बचाएं। आप में से कितने लोग जानते हैं कि कौन सा ध्यान केंद्र आपके घर के नजदीक है? हर कोई उस केंद्र से जुड़ा होगा। जिन लोगों ने इसकी जांच नहीं की है, कृपया इस स्थान को छोड़ने से पहले जांच लें। यहां से जाने के बाद आप फिर से चार से पांच दिनों तक रोजाना एक घंटे के लिए जाएंगे और मेडिटेशन कोर्स करेंगे। और उसके बाद वह केंद्र हमारे लिए एक दैनिक स्थान है। वहां प्रतिदिन क्लास लगती है, साल के तीन सौ पैंसठ दिन, 1936 से 2024 तक। लॉकडाउन के दौरान ही इसे बंद कर दिया गया था, अन्यथा यह सदैव खुला ही रहा है, भले ही शहर में कोई भी स्थिति हो। तो हम सब सुबह एक घंटे के लिए वहां जाते हैं और फिर हम अपने काम पर या अपने परिवार के पास जाते हैं। यानी पूरे दिन में हम एक घंटा अपने लिए बिताते हैं।
और वह एक घंटा जो हम अपने लिए बिताते हैं, वह हमारे लिए बाकी तेईस घंटे बदल देता है। तो अन्य सभी मार्गदर्शिकाएँ जो आपने यहाँ देखी, वे सभी आपकी तरह कार्यालयों में काम करते हैं। वे अपने घरों की देखभाल करते हैं। लेकिन वे हर दिन अपने लिए एक घंटा बिताते हैं, जिससे उनके साथ संस्कार जागृत हो रहे हैं। इसलिए यहाँ से जाने के बाद हमें भी ऐसा ही करना होगा। वहाँ जाकर कौन कौन समय निकालेगा? सबसे बड़ा मिथक यह है कि हमारे पास समय नहीं है। ऐसा नहीं है कि हमारे पास समय नहीं है, बात यह है कि हमारे पास शक्ति की कमी है। इसलिए हमें हर काम करने में अधिक समय लगता है। और उतना ही हम अपनी आंतरिक शक्ति को खोते जा रहे हैं। लोग कहते रहते हैं कि हमारे पास समय नहीं है। जब हम पहली बार यहाँ आए तो हम में से किसी के पास समय नहीं था। हम सभी ने सोचा कि हम बहुत व्यस्त हैं। लेकिन फिर हमने एक घंटा निकाल लिया। एक महीने के भीतर वह घंटा हमारी यात्रा में फिट हो गया। और उसके बाद हमारे पास बहुत समय था कि हम अपने लिए एक घंटा निकालें। और हम दूसरे लोगों की सेवा के लिए भी समय निकालते हैं। आज ये सभी लोग जो यहाँ खड़े हैं, आपकी सेवा के लिए यहाँ आए हैं। क्योंकि हमें अतिरिक्त समय मिलता है। तो यह मत कहो, मेरे पास समय नहीं है। बस कहो, मैं प्रयोग करता हूँ। मैं आत्म देखभाल को प्राथमिकता देता हूँ। एक मिनट के लिए सीधे मौन में बैठें। इतने सामान्य तरीके से बैठें कि आपके ऑफ़िस में किसी को पता भी न चले कि आप क्या कर रहे हैं। अपनी आँखें खुली रखें। जब आप ऑफ़िस में हों तो आपको अपनी आँखें बंद करने की ज़रूरत नहीं है। और बस धीरे से अपना ध्यान माथे के केंद्र पर लाएँ। स्वयं को प्रकाश बिंदु के रूप में देखें। मैं एक शक्तिशाली आत्मा हूँ। हमें पाँचवें फोल्डर से उन सात संस्कारों की पुष्टि करनी है। और उन्हें सक्रिय करें। आप हर दिन उन सात संस्कारों में से कोई भी एक संस्कार चुन सकते हैं। मैं एक खुश आत्मा हूँ। कुछ भी। मैं हमेशा खुश रहता हूँ। मैं खुशी बिखेरता हूँ। पिछली सारी बातें एक सेकंड में खत्म कर देता हूँ। और इसमें शामिल सभी लोगों को आशीर्वाद दें। यह मेरे लिए स्वाभाविक है। दूसरे लोगों की सफलता के बारे में अच्छा महसूस करना। उन्हें आशीर्वाद देने के लिए। यह मेरे लिए स्वाभाविक है। यह मेरा संस्कार है। मैं एक प्रसन्न आत्मा हूँ।
अब अपनी किसी भी आदत पर गौर करें। पहले चार फोल्डर से कोई भी आदत या संस्कार जो आपको सहज न लगे और आप इसे बदलना चाहते हैं। आप इसे किस आदत से बदलना चाहते हैं? आपको पांचवें फोल्डर से उस नई आदत का चयन करना होगा। तो इसे अपने लिए चुनें और उस पांचवें फोल्डर से वह विचार लें और आज से ही इसे अपना प्रतिज्ञान बना लें। अगर आप में से किसी को बहुत जल्दी दुख महसूस होता है, यदि आपको अन्य लोगों से स्वीकृति की आवश्यकता है, यदि आप दूसरे लोगों द्वारा आपके बारे में कही गई स्वीकार्यता से अत्यधिक प्रभावित हो जाते हैं, रोज अपने आप से कहो, मैं प्यारी आत्मा हूं। मुझे खुद से प्यार है। मैं समझता हूं कि लोगों की एक राय है। मैं उन्हें समझता हूं। मेरे नजरों में उनकी इज्जत है। मैं अपना सम्मान करता हूं। मुझे खुद से प्यार है। मैं एक प्यारी आत्मा हूं। जैसे हम ऐसा करते हैं, उस संस्कार की रूपरेखा बदलने लगती है। यह सिर्फ एक विचार है। और फिर दिन के दौरान उस प्रतिज्ञान को कार्य में लाओ। आज से कल शाम तक, चाहे जो हो जाए, मैं शांति के संस्कार से उत्तर देता हूं। यह मेरा स्वभाव है।